नमस्कार दोस्तों आजा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे सौगत है एक बार फिर से आप सब का मेरी एक न्यू वीडियो पर आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक के बारे में 11.11 एंजल टाइम जब भी आप घड़ी में देखते हैं और टाइम गेरा बच के गेरा होता है तो क्या आपने सोचा है इसका मतलब क्या हो सकता है चलिए इस वीडियो में इसके सिग्निफिकेंस और मैसिज को समझते हैं सबसे पहले गेरा बच के गेरा को समझते हैं इस टाइम को लोग एक स्पेशल मॉमेंट मानते हैं इस पेच्वल्टी की हिसाब से गेरा बच के गेरा एक पोर्टल है जो आपको हायर डायमेंसा से कनेक्ट करता है इस वक्त देखने पर आप अपने थाट्स और इंटेंशन पर ध्यान देना चाहेंगे क्योंकि ये टाइम डिमाइन कराता है कि आपकी सोच का पावर बहुत जादा है अब बात करते हैं एंजल नंबर की एंजल नंबर वो सिक्वेंस होते हैं जो हमारी लाइफ में बार बार अपियर होते हैं गेरा बच के गेरा को एक एंजल नंबर माना जाता है जो आपको गाइडेंस और इंकरेजमेंट देने के लिए आता है ये आपके एंजल या यूनिवर्स का मैसिज होता है कि आप सही रास्ते हैं जब आप 11-11 देखते हैं तो आपको अपने डिजाइर्स पर ध्यान देना चाहिए ये टाइम अपने सपने देखने और मैनिफेस्ट करने का है गेरा बच के गेरा मिनट का spiritual मीनिंग भी काफी गहरा है ये एक reminder है कि आपका spiritual awakening हो रहा है आपकी intuition और psychic abilities खुल रही है इस वक्त आप अपने soul purpose को समझने की कोशिस करें ये टाइम आपको ये बताता है कि आप अकेले नहीं है आपके angels हमेशा आपके साथ हैं अब बात करते हैं इसका scientific perspective साइकलोजी के हिसाब से जब लोग किसी specific नंबर को बार बार देखते हैं तो ये frequency illusion ये बेडर मेन होफ फिनॉमिना कहलाता है मतलब जब भी आप किसी चीज पर focus करते हैं तो आप उस चीज को ज्यादा देखने लगते हैं इसके अलावा numerology के studies भी होते हैं जहां numbers का psychological और emotional impact समझा जाता है गेरा को एक master नंबर माना जाता है जो intuition, enlightenment और inspiration से जुड़ा होता है इसका मतलब ये है कि 11-11 देखना आपके subconscious mind को activate करता है जो आपके अंदर की creativity को जगाता है spirituality or science में एक interesting connection है जब आप 11-11 को देखते हैं तो आपकी brain waves अलग तरीके से function कर सकती हैं जिसे आप meditation और mindfulness state में इंटर कर सकते हैं ये state आपको clarity और peace देती है जो spiritual practices का एक part है इसलिए जब भी आप गेरा बचके गेरा देखते हैं तो आप एक positive mindset में आते हैं जो आपके overall well being के लि awakening भी काफी गहरा है ये एक reminder है कि आपका spiritual awakening हो रहा है अब हम कुछ practical tips देखते हैं जब भी आप गेरा बचके गेरा देखें तो आपको क्या करना चाहिए इस वक्त meditation करने से आप higher self से connect कर सकते हैं अपने thoughts और desire को लिख लीजिए ताकि आप उन्हें visualize कर सके everyday gratitude कीजिए ये आपके energy को high रखेगा निगेटिव thoughts से दूर रहें क्योंकि ये आपके manifestation को effect कर सकते हैं तो दोस्तो गेरा बचके गेरा minute सिर्फ एक time नहीं है बलकि एक powerful moment है जो आपको अपने dreams और goals की तरह ध्यान देने के लिए inspire करता है जब भी आप इस time को देखें तो उस moment को appreciate करें और अपने intentions को clear करें 11-11 angel time के बारे में कोई भी scientific research या academic paper नहीं मिलता लेकिन इस topic पर कई spiritual और metaphysical article है जो इस time को special या symbolic मानते हैं कुछ लोग इसे synchronicity या spiritual guidance से जोडते हैं